नमस्कार दोस्तों, एक अच्छी खबर है, जो ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन है इसके ट्रायल्स दोबारा स्टार्ट हो गए हैं। तो भारत में भी क्या इसके ट्रायल्स रिस्टार्ट हो गए हैं, इसके बारे में आगे वीडियो में हम बात करेंगे। आपका स्वागत है doctor Prashant More health tip channel पे। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। आखिर तक मेरे साथ बने रहिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो दोस्तों, जैसे आपको पता है कि जो ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन थी इसके ट्रायल्स रोके गए थे। मैंने पहले ही बताया था कि ये रूटीन पॉज है, टेम्पररी पॉज है, क्योंकि एक पेशेंट में जो है ट्रांसवर्स माइलाइटिस, फीमेल पेशेंट में ट्रांसवर्स माइलाइटिस देखने को मिला था। ये ट्रांसवर्स माइलाइटिस क्या रहता है, ये स्पाइनल कॉर्ड रिलेटेड प्रॉब्लम रहती है। मतलब जो ब्रेन रहता है हमारा, ब्रेन से निकलता है स्पाइनल कॉर्ड, जो हमारी बैक रहती है स्पाइन, इसके अंदर से जाता है। स्पाइनल कॉर्ड में दिक्कत होने की वजह से, इसमें सूजन होने की वजह से वो जो पेशेंट है इसमें क्या हो सकता है, पैरालिसिस हो सकता है, सेंसरी प्रॉब्लम हो सकता है, दर्द हो सकता है, साथ साथ में जो बाउल और ब्लैडर के भी प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो ये जो पेशेंट थी इसको बाद में हॉस्पिटल से छुट्टी दी गई और ये स्टेबल बताई जा रही है। तो इसके ऊपर एक इंडिपेंडेंट सेफ्टी कमेटी बिठाई थी, इसने इसकी जांच की, ये एपिसोड की, और उन्होंने अपनी रिपोर्ट जो है एम एच आर ए को सबमिट की। तो दोस्तों, एम एच आर ए मतलब मेडिसिन हेल्थ रेगुलेटरी अथॉरिटी, और ये रिपोर्ट में इन्होंने बताया कि ये ट्रायल्स दोबारा स्टार्ट हो सकते हैं। इसके ज़्यादा डिटेल्स नहीं आए हैं कि ये जो इवेंट हुआ ये क्या वैक्सीन से रिलेटेड था, ये वैक्सीन की वजह से हुआ था या कोई अन्य कारणों से हुआ था। तो दोस्तों, जो वैक्सीन के ट्रायल्स है ये दोबारा शुरू करने की परमिशन मिली है। इससे प्रतीत होता है कि ये जो साइड इफेक्ट था, अनएक्सप्लेन इलनेस था, ये इतना सीवियर नहीं था, इससे किसी की जान को खतरा नहीं हुआ और जो पेशेंट थी उसको छुट्टी भी हो गई। तो दोस्तों, अभी जो वैक्सीन के ट्रायल्स है ये यूके में शुरू हो गए हैं। इसके अलावा यूएसए में भी थर्टी थाउजेंड वॉलंटियर्स का रिक्रूटमेंट चल रहा है। साथ में ब्राज़ील और साउथ अफ्रीका में भी इसके ट्रायल शुरू होंगे। और इंडिया में इस ट्रायल्स के बारे में अदर पूनावाला ने कहा कि हमको ब्रिटिश जो अथॉरिटी है, जो एस्ट्राजेनेका कंपनी है, उसने ट्रायल शुरू करने के लिए कहा है। तो अभी हम डीजीसीआई के नॉड की राह देख रहे हैं। तो डीजीसीआई ने एसआईआई को ये ट्रायल्स रोकने के लिए कहा था, तो मुझे लगता है कि डीजीसीआई भी अभी इसको ट्रायल शुरू करने की परमिशन दे देगी। तो ये इंडिया में भी ट्रायल शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों, ये जो एडवर्स इवेंट हुई थी इसका क्या परिणाम हुआ? दोस्तों, अभी जो वैक्सीन का इमरजेंसी अप्रूवल है उसमें देने में दिक्कत आ सकती है, क्योंकि अभी जो फेज़ थ्री ट्रायल्स के नतीजे हैं उसको पूरा देखने के बाद ही ये इसका अप्रूवल मिल सकता है, क्योंकि ऐसी एडवर्स इफेक्ट अभी कोई और पेशेंट में आती है तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है। तो अभी लगभग सोलह हज़ार लोगों को ये वैक्सीन दी गई है, इसके बाद ये लगभग सिक्सटी थाउजेंड लोगों को वैक्सीन देनी है।
तो इनमें और लोगों में अगर ऐसा एडवर्स इवेंट आता है तो इसका मतलब है कि ये वैक्सीन से रिलेटेड है। अगर ऐसा नहीं मिलता है तो हो सकता है कि ये कोइंसिडेंस है, मतलब कि अन्य कारणों से हुआ है। तो दोस्तों ये आने वाले दिनों में पता चलेगा। दूसरा अपडेट है जो कोवैक्सीन के बारे में, उसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बताया है। तो दोस्तों कोवैक्सीन के बारे में अच्छी खबर यह है कि जो रिसर्च मंकीज़ में इसके ट्रायल किए थे उसमें पाया गया कि उसमें अच्छी इम्यूनिटी बनाती है और जो मंकीज़ थे इनको बाद में high dose of corona virus से इन्फेक्ट किया गया। तो ये जो मंकीज़ उससे बीमार नहीं पड़े, उन्होंने इस वायरस को न्यूट्रलाइज़ किया, उनके बॉडीज़ में अच्छे एंटीबॉडीज़ बने, तो ये अच्छी बात है। और इसका साइड इफ़ेक्ट्स भी कोई देखने को नहीं मिला। ऑलरेडी इसके फेज़ वन ट्रायल्स हुए थे, इसमें भी कहा गया था कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो कोवैक्सीन जो वैक्सीन होगी इंडिया की, ये भी काफ़ी सेफ मानी जा रही है। इसके अगर फेज़ थ्री ट्रायल जल्दी शुरू करते हैं तो ये वैक्सीन जल्दी मार्केट में अवेलेबल हो सकती है। दोस्तों इसके अलावा जो मॉडर्ना कंपनी की वैक्सीन है यूएसए की, ये अभी फेज़ थ्री ट्रायल्स में है। इसमें अच्छी बात यह है कि जो ओल्ड एज लोगों में इसके ट्रायल्स किए थे उनमें भी इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं मिले। तो ये जो मॉडर्ना की वैक्सीन है इसको इमरजेंसी अप्रूवल मिल सकता है। जो फाइजर एंड बायोटेक की वैक्सीन है इसके भी जो नतीजे हैं अच्छे बताए जा रहे हैं और फेज़ थ्री का प्रीलिमिनरी डाटा अच्छा रहा तो इसको भी इमरजेंसी अप्रूवल मिल सकता है। दोस्तों इसके अलावा आपके मन में कोई शंका या सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।
अगर आपने यह वीडियो यहाँ तक देखा है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए ताकि मुझे और ऐसे वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता रहे। और channel doctor More's health tips को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। धन्यवाद।